हाय दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का YouTube channel education Guruji पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, मैंने लगभग पाँच छः दिन पहले एक वीडियो डाला था कि REET की परीक्षा होगी मई अप्रैल में। तो दोस्तों, मेरा कहने का मतलब ये नहीं था कि REET की परीक्षा की जो तिथि है वो मई अप्रैल में घोषित हो गई है, कंफर्म हो गई है। कुछ लोगों ने मेरे वीडियो का जो मतलब था वो गलत निकाल लिया था। दोस्तों, वो वीडियो मैंने इसलिए बनाया था क्योंकि कई सोशल साइट्स पर ये जो वायरल न्यूज़ हो रही थी कि जनरल की जो आयु है वो पैंतीस से चालीस बढ़ा दी गई है, तो इस कारण अगर सरकार उनको मौका देती है तो हो सकता है कि जो परीक्षा है वो अप्रैल या मई में करवा दें। लेकिन दोस्तों, मैंने बहुत विश्लेषण किया इस न्यूज़ के बारे में, कई लोगों ने मेरे विरुद्ध कमेंट किए उसमें कि आप ऐसे हो, हमें भटका रहे हो, तो मेरा कोई ऐसा इरादा नहीं था। दोस्तों, अगर आपकी भावनाओं को ठेस पहुंची हो तो मुझे क्षमा करें, मेरा कोई इरादा ऐसा नहीं था कि आप लोगों की जो तैयारी है उस पर मैं विराम लगाऊं या आप लोगों को हतोत्साहित करूं, मैं मेरा ऐसा इरादा नहीं था। फिर मैंने और विश्लेषण किया तो काफ़ी विशेषज्ञों से या मेरे जो भी टच में थे लोग थे, जो सरकारी टीचर वगैरह जितने भी थे, जितने भी मतलब जो एक्सपर्ट हैं सरकारी राय लेने में, तो दोस्तों मैंने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा कि घोषणा हो गई है, लेकिन जो सरकार है वो अभी तक उसका ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन है वो जारी नहीं हुआ है। इस कारण जो सरकार है वो इस भर्ती के अंदर जो जनरल वाले हैं पैंतीस से चालीस के एज के, उनको मौका नहीं देगी, क्योंकि अगर कोई नया कानून बनता है तो उसमें कम से कम तीन से छः महीने के बीच में लगते हैं, तो तीन से छः महीनों में तो REET की एग्ज़ाम हो जाएगी। ग्यारह फरवरी को REET की एग्ज़ाम है। दोस्तों, मैं आपको ये फिर से कंफर्म करा देता हूँ, क्योंकि आज एक बोर्ड के प्रतिनिधि ने भी अपना स्टेटमेंट दिया है, उस उन्होंने भी कहा है कि जो REET है वो ग्यारह फरवरी को ही होगी और निश्चित रूप से होगी, वो भी दो पारियों में होगी। तो दोस्तों, आप उस वीडियो का गलत मतलब नहीं निकाले, मैंने सिर्फ संभावना ही जताई थी, मैंने कंफर्म डेट नहीं बताई थी। तो दोस्तों, अगर सरकार उनको मौका नहीं दे सकती, क्योंकि ये है क्योंकि सरकार को कानून बनाने में लगभग छः महीने का समय वो लग जाएगा। अधिसूचना वित्त विभाग से जारी होती है, उसके बाद में जो डेट है वो फिक्स होगी, लेकिन जो REET है इस पर कोई असर नहीं पड़ेगा। अगर आपकी भावनाओं को मेरे उस वीडियो से कोई ठेस पहुंची हो तो मैं फिर से आपसे एक बार माफ़ी चाहता हूं। दोस्तों, आप प्लीज़ ऐसा मत करें, क्योंकि मैंने वो सिर्फ संभावना ही बताई थी, एक्चुअल डेट नहीं बताई थी। आपने उस वीडियो का गलत मतलब निकाल लिया था, तो फिर मेरे को ये वीडियो बनाना पड़ा। तो दोस्तों, मैं ये कह रहा हूँ कि जो REET है वो ग्यारह फरवरी को ही होगी। आप अपनी तैयारी है वो पहले के अनुरूप ही जारी रखें और मुझे आशा है कि हम सभी का सिलेक्शन इस REET में ज़रूर होगा। तो दोस्तों, प्लीज़ आप सभी की जो राय है मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। जय हिंद, जय भारत।